हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? आशा करते हैं अच्छे होंगे। आप लोग के बीच हाजिर है ऑब्जेक्टिव वीडियो लेके। तो आप लोग वीडियो को देखिए, अच्छा से समझिए। इसमें आज 20 क्वेश्चन का ये सेट लिया गया है। 20 एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिया गया है जो कि एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं। तो आप लोग इस वीडियो को देखिए, अच्छा लगे तो ही लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है डायनामाइट। डायनामाइट का आविष्कार किसने किया? तो डायनामाइट का आविष्कार अल्फ्रेड बर्नहार्ड नोबेल ने किया था 1867 में की। 1867 में, 1867 में डायनामाइट की खोज हुई थी, जिन अल्फ्रेड नोबेल ने की थी। अल्फ्रेड नोबेल से ये जान लेते हैं, जो अल्फ्रेड नोबेल का जन्म, अल्फ्रेड नोबेल का जन्म हुआ था 1833 में, 1833 ईस्वी में अल्फ्रेड नोबेल का जन्म हुआ था। और ये स्वीडिश थे, स्वीडन के थे। अल्फ्रेड नोबेल स्वीडन के थे। जन्म 1833 ईस्वी में हुआ था और इनकी डेथ, इनकी मृत्यु 1896, 10 दिसंबर 1896 को अल्फ्रेड नोबेल की मृत्यु हुई थी। इन्हीं की याद में 10 दिसंबर को प्रतिवर्ष नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। एग्जाम्स में बार बार यह भी पूछे जाते हैं कि नोबेल पुरस्कार को कब दिया जाता है, कब वितरित किया जाता है, तो प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। क्यों? तो उनके मृत्यु के मृत्यु 10 दिसंबर 1896 को हुई थी, इसलिए नोबेल पुरस्कार प्रतिवर्ष 10 नवंबर को दिया जाता है। हमारा अगला ऑप्शन है J S Fleming. J S Fleming, इनके बारे में जान लीजिए। जो डायोड बल्ब, डायोड बल्ब की खोज जे एस फ्लेमिंग ने ही की थी। और ट्रायोड बल्ब की खोज, डायोड बल्ब तो जे एस फ्लेमिंग, और ट्रायोड बल्ब तो ट्रायोड बल्ब की खोज की थी लीडी फॉरेस्ट ने। सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम्स में बार बार आते हैं। जो डायोड बल्ब की खोज किसने की? तो डायोड बल्ब की खोज जे एस फ्लेमिंग महोदय ने की और ट्रायोड बल्ब की खोज लीडी फॉरेस्ट महोदय ने की थी। तो हमारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा डायनामाइट का आविष्कार किसने किया? तो डायनामाइट का आविष्कार अल्फ्रेड नोबेल ने किया था। ऑप्शन ए सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विद्युत अपघटन का नियम। विद्युत अपघटन का नियम किसने दिया? तो माइकल फैराडे ने विद्युत अपघटन का नियम दिया। ऑप्शन ए सही होगा। आगे और देख लेते हैं, जो एक फैराडे बराबर क्या होता है, पिछले वीडियो में भी इसका डिस्कस कर चुके हैं। वन फैराडे इजकल टू होता है नाइन सिक्स फाइव हंड्रेड, छियानवे हज़ार पाँच सौ कुलम्ब होता है। एक फैराडे बराबर छियानवे हज़ार पाँच सौ कुलम्ब होता है। और विद्युत अपघटन का नियम माइकल फैराडे ने ही दिया था। एडिसन, एडिसन क्यों फेमस है? तो एडिसन साहब फेमस है जो विद्युत बल्ब की खोज, विद्युत बल्ब की खोज थॉमस अल्वा एडिसन ने ही की थी। तो और ओम, अगला ऑप्शन देखते हैं ओम। ओम भी बराबर I R, ओम का नियम यही है, भी बराबर I R. इसकी खोज किसने की थी? ओम महोदय ने की थी। प्रतिरोध का एस आई मात्रक क्या होता है? तो ओम होता है। प्रतिरोध का एस आई मात्रक ओम होता है। और भी बराबर I R नियम किसने दिया? तो जी एस ओम ने दिया था। प्लवन का सिद्धांत बार बार पूछा जाता है एग्जाम्स में, प्लवन का सिद्धांत किसने दिया? तो आर्किमिडीज महोदय ने प्लवन का सिद्धांत दिया था। और आर्किमिडीज यूनान के वैज्ञानिक थे।
आर्किमिडीज यूनान के थे। तो इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर होगा विद्युत अपघटन का नियम किसने दिया? तो माइकल फैराडे महोदय ने दिया था। ऑप्शन ए सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जर्मन सिल्वर। जर्मन सिल्वर नाम में सिल्वर है, जर्मन सिल्वर में क्या नहीं पाया जाता है? तो जर्मन सिल्वर में तांबा, जस्ता और निकेल पाया जाता है, लेकिन सिल्वर चांदी नहीं पाया जाता है। तो ऑप्शन ए सही होगा। जर्मन सिल्वर में क्या नहीं पाया जाता है? तो जर्मन सिल्वर में नाम में सिल्वर है लेकिन नहीं पाया जाता है चांदी। बार बार एग्जाम्स में आते हैं, स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इस क्वेश्चन के लिए थोड़ा ध्यान दें कि जर्मन सिल्वर में सिल्वर नहीं पाया जाता है, तो एजी नहीं पाया जाता है। एजी, एजी से देख लेते हैं, एजी का एटॉमिक नंबर कितना होता है? तो 47। एडी, एजी को बोलते हैं अर्जेंटम चांदी, और इसकी एटॉमिक नंबर 47 होती है। क्यूप्रम तांबा सी you copper, तो इसकी परमाणु संख्या 29 होती है। उसके बाद अगला देखते हैं, आगे देखते हैं जिंक। जिंक की एटॉमिक नंबर जिंक 30 होती है और निकेल, निकेल की 28 होती है। तो चारों का एटॉमिक नंबर भी हम देख लिए साथ में ही। चांदी का 47 होता है। जर्मन सिल्वर में क्या नहीं पाया जाता है? तो जर्मन सिल्वर में चांदी नहीं पाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, डीडीटी और ब्लीचिंग पाउडर किसके यौगिक है? तो डीडीटी, डीडीटी का फुल फॉर्म होता है, ध्यान से देखिएगा एग्जाम्स में ये भी बार बार रिपीट होते हैं। DDT dichloro diphenyl, dichloro diphenyl trichloro ethane, methane नहीं। बार बार हम भी जब तैयारी करते थे उस टाइम देखते थे जो बार बार मीथेन और इथेन में फंस जाते हैं। तो इसमें डीडीटी का फुल फॉर्म होता है डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरो इथेन। तो जो गलती हमसे होता वो आप लोग इस वीडियो देखने के बाद कभी ना करें। डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरो इथेन होगा, मीथेन नहीं इथेन होगा। और इसका सूत्र होता है सी फोर्टीन, एक second, C fourteen H nine और C L five, C fourteen H nine और सी एल फाइव, यह डी डी टी का सूत्र होता है। और डी डी टी का फुल फॉर्म देख ही लिए है, लास्ट में इथेन होता है। डीडीटी का उपयोग कहाँ होता है? डीडीटी का उपयोग होता है कीटनाशी के रूप में। बार बार एग्जाम से पूछे जाते हैं इसका उपयोग कहाँ होता है, तो कीटनाशी के रूप में डीडीटी का उपयोग होता है। और डीडीटी जो है, डीडीटी और ब्लीचिंग पाउडर किसके यौगिक है? तो देख लिए इसको, तो ऑप्शन डी होगा, इसका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, क्लोरीन होगा। और क्लोरीन से एक को और ये इंपॉर्टेंट, जो क्लोरीन का atomic number C L seventeen होता है, परमाणु संख्या 17 होती है। तो इस क्वेश्चन के बारे में देख लीजिए, जो डीडीटी और ब्लीचिंग पाउडर किसके यौगिक है, तो ये क्लोरीन के यौगिक है, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। उसके बाद एक क्वेश्चन है जो नाइट्रोजन, नाइट्रोजन की खोज किसने की थी? तो नाइट्रोजन की खोज रदरफोर्ड ने की थी। नाइट्रोजन की खोज रदरफोर्ड महोदय ने की थी।
एक क्वेश्चन ये भी पूछता है कि सल्फर का अनुसूत्र क्या होता है, तो सल्फर का अनुसूत्र होता है एस एट होता है और फास्फोरस का अनुसूत्र पी फोर होता है। तो एग्जाम्स में ये भी पूछे जाते हैं, तो P, P two, P four, P three इसमें नहीं फंसना है। फास्फोरस पी फोर होता है और सल्फर एस एट होता है। अब फास्फोरस की एटॉमिक नंबर फिफ्टीन होती है, फास्फोरस फिफ्टीन होती है, नाइट्रोजन सेवन होती है, उसके बाद सल्फर सिक्सटीन होती है और क्लोरीन सी एल सेवनटीन होती है, क्लोरीन सेवनटीन होती है, सल्फर सिक्सटीन होती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है, मामूली कट जाने पर, मामूली कट जाने पर फिटकिरी रक्तस्राव को रोक देती है, इसका कारण क्या है? इसका कारण स्कंदन है, ऑप्शन बी सही होगा। फिटकिरी का सूत्र होता है K two S O four, L two S O four whole three और twenty four H two O, twenty four H two O. तो फिर से देख लीजिए, K two S O four, L two S O four whole three और twenty four H two O. मामूली कट जाने पर फिटकिरी रक्तस्राव को रोक देती है, इसका कारण स्कंदन होता है, ऑप्शन बी राइट होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अपमार्जक पृष्ठ को किस सिद्धांत पर साफ करते हैं? तो अपमार्जक पृष्ठ को पृष्ठ तनाव के सिद्धांत पर साफ करते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। अगला देखते हैं, व्यापारिक वैसलीन किससे निकाला जाता है? बार बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, बार बार प्रैक्टिस सेट में भी मिलते हैं। तो इस क्वेश्चन को देखते हैं, व्यापारिक वैसलीन किससे प्राप्त किया जाता है, किससे निकाला जाता है? तो यह पेट्रोलियम से निकलता है, ऑप्शन सी सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सीसा, सीसा पेंसिल में किस सामग्री का प्रयोग किया जाता है? तो सीसा पेंसिल में, सीसा नाम में है लेकिन ऑप्शन फंसिएगा नहीं, सीसा पेंसिल में सीसा का प्रयोग नहीं किया जाता है, सीसा पेंसिल में ग्रेफाइट का उपयोग किया जाता है। सीसा, सीसा प्लम्बम, सीसा का संकेत होता है प्लम्बम पीबी, और एटॉमिक नंबर सीसा का होता है 82, सीसा का एटॉमिक नंबर 82 होता है। ग्रेफाइट, ग्रेफाइट ये कार्बन का अपर रूप है, कार्बन का एलोट्रोप्स है, और कार्बन के एलोट्रोप्स हम लोग पिछले वीडियो में देख चुके हैं कौन कौन है, हीरा, ग्रेफाइट, कोक, कोलतार और फुलरीन। हीरा, ग्रेफाइट, कोक, कोलतार और फुलरीन। और फुलरीन से क्वेश्चन ये, फुलरीन की आकृति फुटबॉल की आकृति के समान होती है और फुलरीन का सूत्र होता है सी सिक्सटी, कार्बन के साठ इसमें जुड़े होते हैं। तो सीसा पेंसिल में किस सामग्री का उपयोग होता है? तो इसमें ग्रेफाइट का उपयोग होता है, न कि सीसा का होता है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। कार्बन के एटॉमिक नंबर सिक्स, और कार्बन एक अधातु है। तांबा, तांबा का एटॉमिक नंबर ट्वेंटी नाइन, जस्ता थर्टी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? जिक्स Gk और GS की MiXX video है, तो इसमें साइंस का भी है और Gk, Gk का भी है, तो हिस्ट्री का भी क्वेश्चन है। तो महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो महावीर का जन्म हुआ था, कब हुआ था? फाइव फोर्टी ईसा पूर्व। और कहाँ हुआ था? तो कुंडग्राम वैशाली में इनका जन्म हुआ, जन्म हुआ था। ऑप्शन सी सही होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी होगा।
ऑप्शन सी होगा। महावीर का जन्म कुंडग्राम वैशाली में हुआ था 540 540 ईसा पूर्व में। और महावीर का, महावीर की मृत्यु कब हुई थी? जन्म हुआ था 540 ईसा पूर्व में और मृत्यु हुआ था चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में। एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं, इसको भी देखते चलते हैं। महावीर का जन्म 540 ईसा पूर्व और महावीर की मृत्यु चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में हुई थी। गौतम बुद्ध, गौतम कुशीनगर को देख के एक क्वेश्चन और ध्यान में आया है जो गौतम बुद्ध की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो गौतम बुद्ध की मृत्यु हुई थी कुशीनगर, जो कि देवरिया यूपी में है, यही गौतम बुद्ध की मृत्यु हुई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो इस क्वेश्चन का right answer Kundagram Vaishali, option C right answer होगा। महावीर का जन्म वैशाली में हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निकट दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष होने पर लेंस की क्षमता पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो निकट दृष्टि दोष होने पर लेंस की क्षमता बढ़ जाती है, ऑप्शन बी सही होगा। निकट दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष को मायोपिया भी कहते हैं और जिस किसी मनुष्य को यह दोष हो जाता है तो उस कंडीशन में अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। निकट दृष्टि दोष को मायोपिया बोलते हैं और उसमें जिसको भी यह पीड़ा हो जाता है तो उनको अवतल लेंस का उपयोग करके उसको ठीक किया जाता है। उसी तरह दूरदृष्टि दोष, दूरदृष्टि दोष को हाइपरमेट्रोपिया बोलते हैं और उसको उत्तल लेंस से ठीक किया जाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा निकट दृष्टि दोष होने की कंडीशन में लेंस की क्षमता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो क्षमता बढ़ जाती है, ऑप्शन बी सही आंसर होगा। और लेंस की क्षमता का ऐसा मात्रक क्या होता है? डायोप्टर होता है। लेंस की क्षमता का सही मात्रक डायोप्टर होता है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, हीरा के रवे किस प्रकार के होते हैं? हीरा के रवे किस प्रकार के होते हैं? तो ये घनाकार होते हैं, ऑप्शन ए सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ग्रीनोकाइट, ग्रीनोकाइट किसका अयस्क है? तो ग्रीनोकाइट किसका अयस्क है? तो यह कैडमियम का अयस्क है और ग्रीनोकाइट का सूत्र होता है C D S, C D S और यह कैडमियम का अयस्क है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा, ग्रीनोकाइट। कैडमियम के बारे में एक चीज़ ये भी देख लेते हैं, तो एक तो देख लीजिए जो ग्रीनोकाइट कैडमियम का अयस्क है और कैडमियम का एटॉमिक नंबर होता है 48, चांदी रहता तो 47, कैडमियम है तो 48 होता है। सोना, सोना का एटॉमिक नंबर होता है 79, सोना 79। और सोना की शुद्धता मापा जाता है कैरेट में, एक कैरेट बराबर होता है दो सौ एम जी, दो सौ मिलीग्राम, एक कैरेट बराबर दो सौ एम जी होता है। लोहा, लोहा का एटॉमिक नंबर होता है 26 होता है। और पोटेशियम, पोटेशियम की खोज किसने की थी? पोटेशियम का पहले एटॉमिक नंबर देख लेते हैं, तो पोटेशियम का एटॉमिक नंबर होता है 19, संकेत के 19, के मतलब कैलियम, के मतलब कैलियम। और पोटेशियम का एटॉमिक नंबर 19 होता है। और पोटेशियम, सोडियम, ये सब की खोज किसने की? डेवी ने की थी। पिछले वीडियो में आप लोग देख चुके हैं, पोटेशियम और सोडियम की खोज डेवी ने की थी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ग्रीनोकाइट किसका अयस्क है? तो यह कैडमियम का अयस्क है, ऑप्शन ए सही होगा। वीडियो थोड़ा लंबा होगा लेकिन डिस्कशन अच्छा है, तो आप लोग वीडियो को एकदम इंटरेस्टिंग होकर देखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पौधे की आयु, पौधे की आयु निर्धारित करने की विधि क्या कहलाती है? तो पौधे की आयु निर्धारित करने की विधि को डेंड्रोक्रोनोलॉजी कहते हैं। ऑप्शन बी सही होगा, डेंड्रोक्रोनोलॉजी। पौधे की आयु निर्धारित करने की यही विधि सबसे फेमस है, डेंड्रोक्रोनोलॉजी। इसमें और ऑप्शन को देखते हैं, पेट्रोलॉजी। पेट्रोलॉजी में क्या किया जाता है? तो चट्टानों का अध्ययन किया जाता है। चट्टानों का अध्ययन पेट्रोलॉजी, थोड़ा थोड़ा का अंतर है, ध्यान दीजिएगा। चट्टानों का अध्ययन पेट्रोलॉजी और मिट्टियों का अध्ययन होगा तो पेडोलॉजी। मिट्टी का अध्ययन पेडोलॉजी, चट्टानों का अध्ययन पेट्रोलॉजी। पौधे की आयु निर्धारित करने की विधि डेंड्रोक्रोनोलॉजी। सर्पों का अध्ययन, सांप का अध्ययन ओफियोलॉजी। सांप का अध्ययन ओफियोलॉजी, सर्पों का अध्ययन ओफियोलॉजी। और छिपकलियों का अध्ययन, छिपकली लिजर्ड, लिजर्ड बोलते हैं ना, लिजर्ड, छिपकली का अध्ययन सौरोलॉजी कहलाता है। सर्प का अध्ययन, सांप का अध्ययन, स्नेक्स का अध्ययन ओफियोलॉजी और लिजर्ड छिपकली का अध्ययन सौरोलॉजी कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, डेंड्रोक्रोनोलॉजी इज राइट आंसर. अगला क्वेश्चन देखते हैं, जीनोटाइप और फिनोटाइप शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया? बायोलॉजी का क्वेश्चन है। जीनोटाइप और फिनोटाइप शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया? तो जोहानसन महोदय ने सबसे पहले जीनोटाइप और फिनोटाइप शब्द का प्रयोग किया। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। मेंडल साहब ने क्या किया? जेनेटिक्स, जेनेटिक्स की खोज, अनुवांशिक जो है इसकी खोज किसने की? तो ग्रेगरी जॉन मेंडल ने अनुवांशिकता की खोज की थी। और मेंडल से एक क्वेश्चन और फेमस है कि मेंडल ने किस पौधे का प्रयोग किया? तो मटर का प्रयोग किया, वो भी किस मटर का? गार्डन पी का प्रयोग किया, गार्डन पी का प्रयोग किया। एग्जाम्स में बार बार कंफ्यूज करने के लिए पूछता है किस मटर का प्रयोग किया? गार्डन पी का प्रयोग किया। अनुवांशिकता की खोज ग्रेगरी जॉन मेंडल महोदय ने की और इन्होंने यह प्रयोग किया मटर के पौधे पर, वो भी गार्डन पी पे किया, गार्डन मटर। तो उसके बाद है अगला है मैकुलम। तो विटामिन ए और विटामिन बी दोनों की खोज किसने की थी? मैकुलम ने की थी। विटामिन सी की खोज होलकट ने की थी और विटामिन डी की खोज हॉपकिंस ने की थी। विटामिन डी की खोज हॉपकिंस ने की थी और विटामिन सी की खोज होलकट ने की थी। विटामिन ए प्लस बी की खोज, ए और बी की खोज मैकुलम ने की थी। तो एक क्वेश्चन से ये सब एकदम इंपॉर्टेंट है, ये सबको डिस्कस करते हुए आगे बढ़ते हैं। आगे है भोजन का पाचन किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो भोजन का पाचन उपचयन प्रक्रिया है, ऑप्शन ए राइट होगा। अगला देखते हैं एनएसडीएल, बहुत फेमस क्वेश्चन है ये। ग्रुप डी 2018, NTPC CBT 1 और बिहार एसआई 2000 जो 20 में जो मेंस का एग्जाम हुआ, ये तीनों एग्जाम्स में हम देख चुके हैं जो इसमें पूछा गया है। तो एनएसडीएल की स्थापना, ऑप्शन थोड़ा सही कर लीजिएगा, 1996, 1996। एनएसडीएल की स्थापना 1996 में हुई थी। और एनएसडीएल का फुल फॉर्म क्या होता है? National National security and development organisation. फिर से देख लीजिए, national securities sorry national securities depository limited, national securities depository limited. और एनएसडीएल की स्थापना हुई थी 1996 में। एनएसडीएल पे एक वीडियो बनाएंगे, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका फुल फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, नेशनल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरी लिमिटेड। और इसकी स्थापना 1996 में हुई थी, जिस और एनएसडीएल का हेडक्वार्टर मुख्यालय इसका मुंबई में है। ये इसका काम है पैन कार्ड बनाने की यह संस्था है। पैन कार्ड, पैन कार्ड से एक क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट ये, जो पैन कार्ड का फुल फॉर्म होता है परमानेंट अकाउंट नंबर। और पैन कार्ड में 10 कैरेक्टर का अल्फा न्यूमेरिक नंबर होता है, मतलब पैन कार्ड में 10 नंबर होता है, जैसे आधार कार्ड में 12 नंबर का आधार कार्ड होता है, उसी तरह पैन कार्ड में 10 नंबर होता है जो कि अल्फा न्यूमेरिक होता है। तो एनएसडीएल की स्थापना 1996 में हुई थी, इसको सही कर लीजिएगा 1996। तो और ऑप्शन ए भी देख लेते हैं, 1958 है, बहुत ही अच्छा फेमस क्वेश्चन इसे। नासा जो अमेरिका की एजेंसी है, अंतरिक्ष एजेंसी, और भारत की डीआरडीओ, डीआरडीओ दोनों की स्थापना कब हुई थी? 1958 में हुई थी। डीआरडीओ की स्थापना 1958 में हुई थी, नासा की स्थापना 1958 में हुई थी, एनएसडीएल की स्थापना 1969 में हुई थी, 1969 में हुई थी। एक 2005 देखने से एक क्वेश्चन माइंड में ये आ रहा है, आरटीआई राइट टू इंफॉर्मेशन कब लागू हुआ? आरटीआई 2005 में लागू हुआ, थोड़ा चेंज रहेगा इसमें। RTE right to education, right to education ये कब लॉन्च हुआ? तो ये 2009 में लॉन्च हुआ, लेकिन लागू हुआ आरटीई लागू हुआ 1 अप्रैल 2010 में। आरटीई राइट टू एजुकेशन लागू कब हुआ? 1 अप्रैल 2010 को। आगे देखते हैं, एनएसडीएल की स्थापना 1996 हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संत कबीरदास, कबीरदास का जन्म कहाँ हुआ था? तो कबीरदास का जन्म हुआ था मगहर में, जन्म हुआ था मगहर में, और मगहर का है वाराणसी में है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, ऑप्शन बी होगा। और इससे और एक क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन देख लेते हैं जो एग्जाम्स में इंपॉर्टेंट है। हैदराबाद किस नदी के किनारे है? तो हैदराबाद मूसी नदी के किनारे है। दिल्ली यमुना नदी के किनारे है। बनारस तो संगम पे है, गंगा यमुना का संगम है, सरस्वती का भी संगम है बनारस में। तो दिल्ली और मथुरा यमुना नदी के किनारे है, हैदराबाद मूसी नदी के किनारे है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। मगहर रहे तो भी सही है, बनारस रहे तो भी सही है। कबीरदास का जन्म मगहर बनारस में हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अवरक्त विकिरण की खोज किसने की थी? तो अवरक्त विकिरण की खोज विलियम हर्शेल ने की थी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा, ऑप्शन ए होगा। एक्स किरण की खोज किसने की थी? तो एक्स किरण की खोज रॉन्टजन महोदय ने की थी। एक्स किरण की खोज रॉन्टजन महोदय ने की थी। न्यूटन गति का नियम दिया था न्यूटन ने, गति का नियम दिया था न्यूटन ने। ग्रहों की गति का नियम दिया था केपलर ने। गति का नियम लॉ ऑफ मोशन दिया न्यूटन ने। और तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर अवरक्त विकिरण की खोज किसने की थी? तो अवरक्त विकिरण की खोज विलियम हर्शल ने की थी। ऑप्शन ए सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वांचू समिति का संबंध किससे है? तो वो रेखी समिति अप्रत्यक्ष कर, रेखी समिति अप्रत्यक्ष कर और वांचू समिति का संबंध प्रत्यक्ष कर से है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। वांचू समिति का संबंध किससे है? प्रत्यक्ष कर से है। रेखी समिति रहता तो अप्रत्यक्ष कर होता। अगला क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी, निम्नलिखित में से किससे ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किससे ऊर्जा प्राप्त नहीं होती? तो विटामिन से हमको कोई ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। वसा, हार्मोन, प्रोटीन से ऊर्जा प्राप्त होती है शरीर को, लेकिन विटामिन से कोई ऊर्जा प्राप्त नहीं होता है। तो इस तरह से बीस क्वेश्चन का ये सेट था। वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा और अगर अच्छा लगा तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और जितना से जितना हो सके शेयर कीजिएगा। Thank you.